हेλो गाईज हूंं मैं हूँ अमित वह हमारी जो रूंक है वह गुझ इस तरीके करना दा बिए लेकिन बाईज में बहुत सारी सीज़ों को आसान बनाती है जैसे ये उसे सीट है इसके मदद से हम काफी आसानी से बैठ सकते है मेरर से जिनकी मज़ से पीछे देख सकते है लाइट की मदद से रात में चल सकते है मीटर सी मदद से स्पीड बगरा देख सकते है लेकिन कुछ चीजें बाइक में ऐसी है जिनके बिना बाइक नहीं चल सकती जैसे कि बाइक का इंजन बाइक के पहिये तो आज हम कुछ ऐसा करने वाले हैं कि जो भी जरूरी चीज़े हैं सिरफ वो छोड़के बाकी सारी आलतु-फाल दुख्या हटा दे और फिर बाईक को देखेंगी किस तरीके की दिखती है, किस तरीकी की चलती है तो आज हम बाइक की ये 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 जो भी ऐसी चीज़े हैं जो की हट सकती है और जिनकी बिना बाइक चल सके वो हटाने वाले हैं बाइक को करने वाले हैं नंगु पंगु बाइक के सारे कपड़े उतारने वाले हैं तो फटापची जुरू करते हैं और आप लोग इस कम के लिए नीचे जो लाइक का बटन है वो जरू से दबा दीजिए मुझे उम्मीद है कि बाइक का जो लुक है वो बहुत ही डिफ्रेंट दिखेगा आपने शायद कहीं भी नहीं देखा होगा तो शुरू करते हैं अब तो भाई साथ जो बाइक है उसकी चीज़े खोलना शुरू करते हैं और सबसे पहले वो चीज़ खोलेंगे जो कि सबसे आसान है जो कि है यहां वाले यह यूटिलिटी बॉक्स इस इनमें जो है बाइक की भाई चाबी लग जाती है और यह बाहर निकल जाते है तो भाई पहली चीज़ भाई की हट चुकी है और यहां से एक खाली हो चुकी है अब दूसरी तरफ भी ऐसा ही है तो उसको खटाते है खटाक से और यह वाला पार्ट भी आ गया है बाहर प्रीक आपक भाई यह आगई बाई की टंकी एक प्लग रह गया और अरे बाई की लुक जो है तुझाओ आपक देखो किया और कितनी चेंज हो चुकी सिर्फ टंकी और सीट हटने से बिलकुल आदल बदल गया तो भई फाइनली हमने बाइक में से सारी चीजें अटा दी दिखाऊं आपको भाइक यहां पर है बाइक आप लोग के सामने और भाई साफ बाइक जो है वो बिलकुल लंगू पंगू हो चुकी है इसमें जो है कुछ भी नहीं चोड़ा हमने जो कुछ हट सकता था सब कुछ हटा दिया आप लोग देखो मतब ऐसे लग रहे है बाइक का कंकाल बच गया हड़ी हड़ी बस दोस्तों यहां पर हमने बाइक के तंकी हटा दी सीट हटा दी पीछे की लाइट हटा दी मडगाड हटा दी इवन साइलेंसर हटा दिया एर फिल्टर वाला हटा दिया लेग गाड हटा दिया जो कुछ अड़ा दकते दे हटा डाला और अब जो बाईक का लुक है वो कहीं न कहीं एक मकोड़े या कीड़ी की तरह दिख रहा है क्योंकि भाई इसमें सिरफ हुआ ही कंकाल कंकाल बचा है लेकिन टंकी हटा दी तो बाईक को फ्यूल देना पड़ेगा चलाने के लिए तो उसके लिए हमने एक जुगार बनाया है बोतल में एक इस तरीके की नलकी लगा लिए जिसको यहाँ पर टेप कर देंगे ठिक है और यहाँ पर टेपिंग कर दो यह है बाईक की टंकी जो हमने बनाई है वो भी आदा लिग ते किशी अरे यह घोमरा भाई तो वाईस यहां पर आपने देखा कि आवाद जो है वो बाइक की करसी होगी बटबटबट बटबट करने लगए क्योंकि साइलेंसर नहीं है पर साथ में यह जो पाथ है इंजन का यह गूमे जा रहे है कंटीनिवस तो आप इसको चलाते हैं और देखते हैं कैसी चलती है कि चलने में इतनी दिक्कत नहीं है बैठने में जाना दिक्कत है नीचे बैठने में अब जब चलने में तो परफेक्ट है अब चलने में जाना को अपाराण परीक्राण बच्टेव जाना क्याते है नहीं है सब्सक्राइब देख अपटा के मारती है लुष्लाइब बुष्लाइब तुष्लाइब। मय二 है कर दो गटाला हुआust इंस ज है वहा देप्द खंस तो आयोह ह्वायद किया थैस मैष्ट दोस्तों इस बाइक के उपर बहुत जादा नीचे हम बैठते हैं उसकी वज़ेसे यार बैठने में थोड़ा अनकमफरटेबल जरूर है साथ में टंकी भी नहीं है तो टांगे लगाने के लिए कुछ नहीं है यारने की जाता सपोर्ट नहीं है लेकिन फिर भी यार जो बैठनी लाइट वेट हो चुकी है कि जैसे अपाचे चलती है ना उस तरीके से चल रही है मतलब उतना पिकप उठा रही है वज़न कम होने की विदे से और भाई साब लुक तो यार इसके क्या लग रही है मतलब यार सच्ची में आप लोग देखो कि इतनी सिंपल चीज होती है बाईक एक्चली में लेकिन बाई छोटी-छोटी चीजे मिल करके इसको क्या बना देती है शिरफ एक लोहे का चैचिस है उसमें इंजन रखा हुआ है दो पाई ये लगे हुए ये है बस बाईक लेकिन फिर टंकी लगती है सीड लगती है लाइक लगती है पता नहीं क्या क्या लगता है और तब जाकर के बाईक की स्ट्रक्चर कंप्रीट होती है तो भाई साब आप लोग देख सकते हो कि किस तरीकी की बाईक कैसी चलती है बिना अपने कपड़ो के तो अगर आपको मज़ा इस वीडियो में तो लाइक जरूर से कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लो इस बाईक के लिए और एसी और मस उस वीडियो के लिए तो चलो फिर मिलते एंगली वीडियो में दब तक लिए नमस्कार ब बढ़ता है